Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे subscribe बटन को क्लिक कर लें और इस channel को subscribe.
चलिए video को शुरू करते हैं। इस video में हम बात करने वाले हैं sbi bank द्वारा sbi csp के लिए बहुत ही एक अच्छा update होने वाला है और हो भी रहा है, उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। और ये sbi csp के लिए बहुत ही अच्छा जो है good news निकल के आई है, जिससे जो है sbi csp की जो है अर्निंग बढ़ जाएगी। तो उसी के बारे में हम इस video में बात करने वाले हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले अगर आप इस channel पर पहली बार आए हैं तो video के नीचे लाल से लिखे subscribe बटन को क्लिक करके इस channel को ज़रूर subscribe कर लें, ताकि sbi csp से रिलेटिव कोई भी update आती है तो मैं समय समय पर इस channel पे अपलोड करता रहता हूँ। चलिए video को शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, अगर आप भी S B I C S P portal पे वर्क करते होंगे तो अभी हाल फिलहाल में जो है कुछ दिनों से जो है AEPS transaction में problem आ रहे थे, जो कि आज के डेट में जो है वो थोड़ा सा जो है सॉल्व आउट हुआ है। लेकिन यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण जो है bank द्वारा ये update चल रहा है और ये जो है update है हमारे लिए बहुत ही S B I C S P के लिए खास होने वाला है। चलिए हम update के बारे में बात करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, अगर हम कोई भी अकाउंट ओपन करते हैं, किसी भी कस्टमर जो है हमारे यहाँ अकाउंट ओपन कराता है, उसके बाद जो है उसमें आधार लिंक कराता है, लेकिन आधार लिंक होते ही जो है वो कस्टमर गायब हो जाता है। यानी कि कहीं भी वो जो अपने दूर दराज जो है गांव में, मोहल्ले में कहीं भी वो APS के थ्रू transaction कर लेता है, हमारे bank पोर्टल पे यानी कि हमारे csp आउटलेट पे वो नहीं आता है। तो उसी के लिए बहुत ही अच्छा good news चल रहा है हमारे जो है sbi एक तरह से कहें bank के सर्वर पे, AEPS के सर्वर पे, ये जो भी अदर पोर्टल पे जो पैसा निकल रहा है स्टेट bank का, ग्राहक का, AEPS के थ्रू आने वाले दिनों में ये नहीं निकलेगा। यानी कि जो है आने वाले दिनों में बहुत ही गिने चुने ऐसे पोर्टल होंगे जिसपे कि sbi csp का जो है AEPS के थ्रू जो है विड्रॉल हो पाएगा पैसा। तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि जो कब हम बहुत ही मेहनत करके किसी भी कस्टमर को मोटिवेट करते हैं, अकाउंट ओपन करते हैं, जो है ब्रांच से जो है उनका आधार लिंक कराते हैं, लेकिन आधार लिंक होते ही कस्टमर कहीं और जाके जो है transaction करने लगता है। तो bank इसको जो है AEPS transaction को क्यों जो है इसको बंद करने जा रही है प्राइवेट पोर्टल पे, उसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, हम एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दें कि पहले क्या था कि अगर कोई भी सिम कार्ड होता था तो उस पर इनकमिंग फ्री होता था, लेकिन एक्चुअल जो इनकमिंग है वो ये फ्री नहीं होता है, जैसा कि अब आपको पता ही चल गया होगा। अगर कोई कस्टमर मान लीजिए सपोज that किसी मोबाइल पे फ़ोन करता है तो उस इनकमिंग के लिए भी वो चार्ज पैड करता है, यानी कि अगर कोई भी इनकमिंग आ रहा है तो उस पर भी जो है वो कंपनी चार्ज पैड करती है। सेम उसी तरह जो है ये जो है transaction को लेकर के होता है। अगर कोई AEPS सर्विस से मान लीजिए किसी पोर्टल से पैसा निकल रहा है तो स्टेट bank क्या करती है, उसको चार्ज पैड करती है, जो कि ये bank अब नहीं चाह रही है।
कि किसी भी प्राइवेट पोर्टल को चार्ज पैड करे। सपोर्टेड आप कोई भी पोर्टल अगर प्राइवेट पोर्टल आप यूज़ करते होंगे तो वहाँ पे एक नीचे में आप देखे होंगे कि किसी bank से वो अटैच होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई कोई यस bank से अटैच होता है, या आप मान लीजिए कोई यूपीआई ऐप भी यूज करते हैं तो उस पर नीचे में लिखा होता है powered by SBI, powered by जो भी bank से अटैच होता है। तो ये bank आने वाले दिनों में ये भी कर सकती है कि केवल sbi के से जुड़े हुए जो है प्राइवेट पोर्टल हो या csp हो, वहीं से केवल जो है स्टेट bank का AEPS के थ्रू ट्रांजैक्शन हो। तो ये आने वाले दिनों में होने वाला है और ये कुछ हद तक ये हुआ भी है। जैसे कि आपके पास भी बहुत सारा अभी कस्टमर आ रहा होगा जो कि AEPS से बाहर में पैसा निकालता था, लेकिन आज के डेट में उसका पैसा प्राइवेट पोर्टल से नहीं निकल पा रहा है, तो वो जो है हमारे csp आउटलेट पे आ रहा है। इससे जो है हमारा कमीशन जो है बहुत ही इंक्रीज होगी, क्योंकि जो कस्टमर एक बार हमारे यहाँ अकाउंट ओपन करा लेता है और AEPS के थ्रू जो है आधार लिंक करा लेता है, तो वो कस्टमर जहाँ रहता है वहीं से विड्रॉल करता है और हमारे csp आउटलेट पे नहीं आता है। ये जब अपडेट हो जाएगा तो हमारा जो है ट्रांजैक्शन का बेस बढ़ जाएगा और जो है हमारी अच्छी खासी जो अर्निंग जो है वो भी बढ़ सकती है। तो ये जो अभी फ़िलहाल में भी आप देख रहे होंगे बहुत सारा जो है प्राइवेट पोर्टल से जो है स्टेट bank का जो है AEPS के थ्रू पैसा नहीं निकल रहा है। बहुत सारे जो ऐसे कस्टमर है जो घूम फिर के हमारे csp पे आउटलेट पे आ रहे हैं और पैसा AEPS के थ्रू स्टेट bank के कस्टमर जो है वो निकाल रहे हैं। तो आने वाले दिनों में बहुत ही अच्छा जो ये अपडेट होने वाला है, जो भी AEPS के थ्रू जो भी प्राइवेट पोर्टल पे पैसा निकल रहा है, आने वाले दिनों में बहुत रेशियो कम हो जाएगी। माइनर ऐसे कोई पोर्टल होगा जिस पे कि स्टेट bank का AEPS के थ्रू पैसा निकलेगा, जो कि कस्टमर हमारे आउटलेट पे ही पधारेगा, तो जिससे कि हमारा कमीशन भी इंक्रीज होगा। तो ये बहुत ही अच्छा जो है हमारे लिए AEPS में अपडेट हो रहा है। ये बहुत ही अच्छा good news है सभी csp भाई के लिए। अगर आपको ये अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस channel पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे subscribe बटन को क्लिक करके इस channel को जरूर subscribe कर लें, ताकि SBI CSP से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस channel पे अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।